आप सबको जय मसीह की दोस्तों, आप कैसे हैं? हम आशा करते हैं कि आप प्रभु में आनंदित होंगे और प्रभु आप सबको आशीषित रखे हैं। आगे हम प्यारे दोस्तों, आज हम आपसे बात करने जा रहे हैं कि जब परमेश्वर जानते थे कि आदम और हव्वा पाप करेगा तो परमेश्वर पिता उसे रोके क्यों नहीं। यूहन्ना एक अध्याय एक से तीन पद के अनुसार परमेश्वर ने पूरे जगत को अपने वचन से बनाया। अपने वचन के द्वारा ही उसने कहा, उजियाला हो तो उजियाला हो गया। आकाश के पक्षियों और समुद्र की मछलियाँ और भांति भांति के समुद्री जीव और धरती पर रहने वाले तमाम जीव जंतु को अपने वचन के अनुसार बनाया। पर दोस्तों, आप क्या जानते हैं कि परमेश्वर ने आदम और हव्वा को वचन से नहीं पर भूमि की मिट्टी में अपने हाथों से बनाया। इसलिए संपूर्ण संसार और पूरा ब्रह्मांड परमेश्वर की आज्ञा को मानता है, मगर आज मनुष्य परमेश्वर की आज्ञा को टाल देता है, क्योंकि मनुष्य को बड़े प्रेम और स्वतंत्रता के साथ बनाया गया है। उत्पत्ति दो अध्याय सोलह वचन के अनुसार परमेश्वर ने आदम को पहला अपना वचन दिया और यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी कि तू वाटिका के सारे वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, पर भले या बुरे का ज्ञान का फल है उसे कभी न खाना, क्योंकि जिस दिन उसका फल तू खाएगा उसी दिन अवश्य तू मर जाएगा। यह वचन परमेश्वर ने प्रथम पुरुष अर्थात फर्स्ट मैन आदम को दिया। और जब परमेश्वर ने पहली स्त्री हव्वा को बनाने के लिए सोचा तो आदम को गहरी नींद में डाल दिया और दुनिया का सबसे पहला ऑपरेशन किया आदम की पसली निकालकर। पर दोस्तों, आप क्या जानते हैं, परमेश्वर ने आदम की पसली से एक सुंदर स्त्री बना दिया और परमेश्वर ने उस स्त्री से कहा, देख मैं तेरा परमेश्वर हूँ, तू मुझे छोड़ दूसरों को ईश्वर न मानना और अपने लिए कोई मूर्ति खोदकर न बनाना। परमेश्वर ने यह आज्ञा देकर स्त्री को आदम के पास लाया। दोस्तों, क्या आप इस भेद को जानते हैं? आदम ने उस स्त्री को देखते ही कैसे पहचान लिया कि यह मेरे शरीर में से निकाली गई है? क्योंकि जिस समय आदम की पसली को निकाल रहे थे उस वक्त तो आदम बेहोश था, यानी वो नींद में था। वह इसलिए जान पाया क्योंकि वह शरीर प्राण आत्मा से बना है। आदम का सिर्फ शरीर बेहोश था, यानी नींद में था, मगर प्राण और आत्मा नहीं। जिस प्रकार आज आदमी बेहोश होता है तो उसकी शरीर बस बेहोश होता है, सांस लेना और दिमाग का चलना बेहोश नहीं होता है। और इस भेद को समझने के लिए video के अंत में शरीर प्राण आत्मा वाला video आएगा, उस वचन को जरूर देखें। आगे हम देखते हैं कि परमेश्वर ने आदम को आज्ञा दिए और हव्वा को भी आज्ञा दिए, और इन दोनों को बनाते और आज्ञा देते समय स्वयं परमेश्वर पिता उनके सामने थे, ताकि वह दोनों यहोवा परमेश्वर को पहचान सके और सदा परमेश्वर में बना रहे। इसलिए आज जितने भी प्रभु यीशु की सेवा करने वाले पास्टर तथा प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले विश्वासी सब प्रभु यीशु को पहला स्थान पर रखते हैं। क्या आप जानते हैं, शैतान आदम को बहका नहीं पाया, क्योंकि वह परमेश्वर के स्वरूप एवं समानता में था और धरती का मुख्य अधिकारी था। पर उसकी पत्नी चंचल थी और उधर उधर घूम घूम कर चलने वाली और इधर उधर मंडराने वाली थी और हरेक भांति भांति जीव जंतु के पास जाया करते थे और हरेक पेड़ पौधों के पास घुमा करती थी। जब शैतान ने ऐसा मौका देखा कि वो अकेली है तो उसे फल खिलाने के लिए पूरा उपाय सोचा, और वो जो फल था भले और बुरे ज्ञान का फल था, और वो शैतान उस स्त्री हव्वा को फल खाने के लिए तैयार कर ही लिया, और वो भले बुरे ज्ञान का फल आखिर खा ही लिया। और शैतान उसको मन में ऐसा लालच दे दिया कि वो उस फल को एक टक से देखने लगी, और शैतान उसको कहने लगा कि वो फल तुझे बुद्धि और ज्ञान देगी और तुम परमेश्वर के तुल्य भी हो जाओगे। तो वह स्त्री हव्वा उस फल को तोड़कर खा ली। और यह सब घटना परमेश्वर पिता देख रहे थे और जानते भी थे कि ऐसा हो सकता है। इसलिए आदम और हव्वा को पहले से रोकने के लिए जी हाँ दोस्तों, आप सब ने सही सुना। adam और हव्वा को पाप करने और उस फल को खाने के लिए परमेश्वर पिता ने अपने वचन दिए थे। जो वचन था, adam और हव्वा को आज्ञा दिया था कि मुझे छोड़ दूसरों को ईश्वर करके ना मानना और उस अदन के वाटिका का सब वृक्षों के फल को बिना खटके खाना, पर जो वृक्ष वाटिका के बीच में है उस पेड़ का फल को न खाना, क्योंकि वो भले बुरे ज्ञान का वृक्ष है। परमेश्वर पिता ने अपने वचन के द्वारा पहले से जानता था कि adam और हव्वा पाप करेगा, इसलिए उसे रोकने के लिए पहले ही से adam और हव्वा को चेतावनी वचन दे दिया था, मगर वो दोनों पिता परमेश्वर के वचनों को न माना। दोस्तों, आज भी आप सब में से बहुत से लोग पिता परमेश्वर में वचन को नहीं मानते हैं। जब आप कोई पाप करते हैं, जैसे कि नशा हो या मारपीट हो या व्यभिचार करते हो या चोरी करते हो या कुछ भी करते हो, परमेश्वर पिता आपको प्रकट रूप से नहीं कहते कि ऐसा न कर, ऐसा पाप न कर, पर हाँ, आपको पहले वचन से रोका गया है। पहले ही से परमेश्वर ने आदि से वचन था, वही वचन सब विश्वासियों के लिए, धरती के लिए और पूरे ब्रह्मांड के लिए पहले से वचन दिया है कि आपको कैसे चलना है, आपको कैसे खाना है, कैसे उठना है और कैसे कोई बात करना है, कैसे किसी के साथ व्यवहार करना है। ये सारी वचनों को परमेश्वर आदि से दे दिया है। परमेश्वर ने बाइबल में अपने वचनों को पहले से धीरे-धीरे बातों को द्वारा और दृष्टांत से और प्रकट रूप से ये सारी तरीकों से अपने वचन को आपको और हमको दे दिया है। अब यहाँ आपको ऊपर है कि हव्वा की तरह उसके बात में नज़रअंदाज करेंगे कि उसके बात को माने या ना माने, क्योंकि हव्वा तो उसके बातों को नज़रअंदाज करके उस फल को खाया और परमेश्वर पिता के विरुद्ध में खड़ी हो गई, जबकि परमेश्वर पिता ने उसे रोकने के लिए पहले से मना कर दिया था कि उससे फल को ना खाना। वो पहले से जान चुका था कि शैतान उसे बहका देगा और उसको उस फल को खिलवाएगी, पर तू सावधान रहना, क्योंकि परमेश्वर ने आपको और हमको सृष्टि के पहले इंसान को यानी को सबको स्वतंत्र बनाया था। वो अपने परमेश्वर अपने दबाव को, हुक्म को ज़बरदस्ती मनुष्यों को ऊपर थोपने के लिए नहीं बनाया है। वो मनुष्य को स्वतंत्र बनाया है कि हम परमेश्वर की इच्छाओं को अपनी इच्छा के साथ मानते हैं कि नहीं मानते हैं। इसलिए दोस्तों, आज बहुत से लोग उसकी इच्छाओं को नहीं मानते हैं और कहते हैं कि मेरी मर्जी, मैं कुछ भी करूं, मैं कहीं जाऊं, कहीं आऊं, मैं अपने मन का मालिक हूं। लेकिन सचमुच में आप अपने मन के मालिक नहीं हैं, परमेश्वर ही मालिक हैं। उसी ने पहला आदमी और पहली स्त्री को बनाए हुए कहा कि मैं ही तेरा परमेश्वर हूँ। अतः आपके ऊपर में है कि आप उनकी आज्ञाओं को माने या न माने, वो आपके ऊपर है। पर हमारा तो सिर्फ इतना है कि हम परमेश्वर पिता के सत्य वचन को आप तक पहुंचाएं। आज आप सब निश्चय से जाने होंगे कि परमेश्वर पिता ने आदम हव्वा में पहले ही से चेतावनी दे दिया था और आप लोगों को भी पाप से बचने के लिए पहले ही से चेतावनी दे दिया है। और धरती पर भी वायरस के विषय में और महामारी के विषय में पहले से ही चेतावनी दे दिया है। आप माने तो भला, नहीं माने तो आप करनी का फल खुद पाएंगे। आगे इस video को सुनने के लिए धन्यवाद। प्रभु आप सबको आशीष दे। जय मसीह की।